आज हमारे बीच रूबरू है Mukesh kumar panwar। मुकेश जी, आपका स्वागत करते हैं। मुकेश जी, बताएँ कि आपकी प्रकृति में और खास तौर पर तितलियों में कब और कैसे रुचि हुई?
सर, रुचि तो पेड़ पौधों में और पक्षियों में शुरू से ही थी, लगभग बचपन से ही निहारने का शौक था और पक्षियों की पहचान के साथ साथ फिर स्नैक्स में रुचि जागी और पक्षियों और पौधों और रेप्टाइल्स के साथ में ये जो तितलियाँ उड़ती इधर इधर नजर आती थी, जिन्हें बचपन में पीछे कभी हम दौड़ा करते थे, तो उनमें विशेष रूप से रुचि जागने लगी। हुआ ये कि एक दिन पपीहा तार से उतर करके खेत में आया, एक कैटरपिलर पकड़ा और वो कैटरपिलर था हैरी कैटरपिलर, मतलब लंबे बाल वाला कैटरपिलर जिसे हम छूना पसंद नहीं करते हैं। वो कैटरपिलर ले करके पपीहा वापिस तार पे बैठा और जिस दिन उस फोटो को क्लिक किया उसके मतलब उस दिन से ही दिमाग में ये बात क्लिक कर गई थी कि इंपॉर्टेंट कौन है। जिस दिन पपीहा देखा, खेत में उतरा, कैटरपिलर पकड़ा जो हैरी था जिसे छूना हम पसंद नहीं करते हैं, और तार पे वापस उसे लेकर के बैठा और इत्मीनान से उसने उस कैटरपिलर को खा लिया। मतलब इंपॉर्टेंट कौन था? वो पपीहा था, वो खेत था, वो पौधा था जिसपे कैटरपिलर है, या फिर वो कैटरपिलर था जिसके कारण मैंने पपीहा को देखा और क्लिक किया। तो यही बात दिमाग में चलती रही, चलती रही कि इंपॉर्टेंट कौन है, मतलब मुझे किस पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए। धीरे धीरे बात मतलब दिमाग में समझ में आती गई कि ये पपीहा मैंने इसीलिए देखा क्योंकि कैटरपिलर था, और कैटरपिलर इसलिए था क्योंकि खेत में उस कैटरपिलर को फीडिंग देने वाला पौधा था। तो जाहिर है कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज नेचर की है लोकल वनस्पति, मतलब देसी फ्लोरा अपनी जो है यहाँ की स्थानीय वनस्पति है, वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी स्थानीय वनस्पति पे अलग अलग तरह के जीव पनप रहे हैं, कीट पतंगे, और खास करके जो हम बटरफ्लाई की आज बात कर रहे हैं तो एक खास मतलब आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। कीट शब्द आते ही दिमाग में एक नेगेटिव सी बातें आने लगती हैं। कीट मतलब वो काटेगा, अरे छी गंदा, है ना। इन्हीं कीटों में ये तितली भी है जो न काटती है, न डंक मारती है, न हमें इससे किसी प्रकार का डर लगता है, न इसमें कोई विष है। और छोटा बच्चा हो, युवा हैं, प्रौढ़ हैं या कोई वृद्ध हैं, कोई भी इंसान हो, अमूमन अपना ध्यान ये बटरफ्लाई खींच लेती है। मतलब एक सहज आनंद की अनुभूति हो जाती है। कहीं पार्क में बैठे हैं, कहीं हरियाली में, नेचर में खुले में बैठे हैं और तरह तरह की तितलियाँ उड़ रही हैं, तो सारी बातें एक पल के लिए मेरे दिमाग से तो गायब हो जाती है, सिर्फ निहारो।
तितलियों का हमारी पारिस्थितिकी में उपयोग क्या है? वे सिर्फ उड़ती और खूबसूरती दिखती है या कुछ और भी काम करती हैं?
सर, जैसा कि अभी बताया है कि छोटे बड़े सभी को आकर्षित करती हैं। बचपन में हम आप भी तितलियों के पीछे दौड़े हैं और बड़ी ही रंग बिरंगी खूबसूरत होती है।
यदि कृषि विज्ञान पे जाएँ तो अक्सर मतलब देखते रहते हैं हम कि भाई अभी मक्के की फ़सल पे इसका, इस कीट का प्रकोप है उड़द की फ़सल पे इसका प्रकोप है। तो यदि इस प्रकार की बातें करते हैं तो ये एक नेगेटिविटी हमारे दिमाग में आ जाती है कि सभी कीट हमारे लिए नुकसानदायक हैं। परंतु असल बात नुकसान की नहीं है, असल बात इससे कुछ उल्टी है। ये तितलियाँ हैं, हनी बीज हैं, ये सारे के सारे जो मतलब कीट हैं, परागण से रिलेटेड कीट हैं, वो फूलों पर बैठते हैं, फूलों का रस पीते हैं और परागण एक फूल से दूसरे फूल पर ट्रांसफ़र करते हैं। तो ये जो नुकसान कर रहे हैं वो मेरे ख्याल से बहुत थोड़ा सा नुकसान है। बनिस्पत ये जो हमें फ़ायदा दे रहे हैं, यदि फ़ायदे को देखेंगे तो बहुत ज़्यादा है, इसका कोई मूल्य नहीं है।
जी, यही काम तितलियाँ भी करती हैं।
तितलियाँ फूलों पर बैठती हैं, फूलों का ही रस पीती हैं। तितलियों का जीवन चार चरणों में होता है, अंडा, लार्वा जिसको हम कैटरपिलर कहते हैं या इल्ली कहते हैं अपनी भाषा में, और वो इल्ली बनती है प्यूपा, और प्यूपा के बाद वयस्क तितली जो हम देखते हैं रंग बिरंगी, उसका प्यूपा से जन्म होता है।
तितलियाँ खूबसूरत तो होती हैं, अलग अलग ढंग से दिखती हैं, तो उनका इतना खूबसूरत होने का कारण क्या है? प्रकृति ने उन्हें इस ढंग से क्यों बनाया?
सर, कीटों में शल्कपर्णी वर्ण वर्ग एक अलग वर्ग है। शल्कपर्णी यानी कि लेपिडोप्टेरा। लेपिडोप्टेरा जो है उसमें दो पार्ट हैं, मॉथ्स और बटरफ्लाई। मतलब इनके पंखों के ऊपर जो पाउडर है, मतलब जैसे अगर हाँ उंगली टच हो जाती है तो पाउडर हमारी उंगली पे लग रहा है, एक्चुअल में ये शल्क है, छोटे छोटे शल्क है। तो लेपिडोप्टेरा बड़ा परिवार है इसमें और बटरफ्लाई छोटा परिवार है। तो इंपॉर्टेंट दोनों ही हैं। बटरफ्लाईज हैं वो मैक्सिमम डे फ्लाइंग है, मतलब दिन को नजर आती हैं, दिन को विचरण करती हैं। इनके सारे क्रियाकलाप मतलब ये रस पीना है वगैरह, ये अंडे देना है, इनका जीवन जीवनचर्या दिन से संबंधित है। और बड़ा इनका बड़ा जो परिवार है मॉथ्स का परिवार, जिन्हें हम हिंदी में कहते हैं शलभ, ये शलभ हैं वो अधिकांश निशाचर हैं। मतलब इनका दिन शुरू होता है शाम ढलने पर और इनका दिन खत्म होता है सवेरे जब हल्का सा उजाला होता है और सूर्य की रोशनी जब धरती पर पड़ने लगती है, तब इनका दिन खत्म हो जाता है।
तितलियाँ ज्यादातर करती क्या है? फूलों का रसी पीती हैं, परागणी करती हैं, कुछ और भी कार्य वो प्रकृति में करती हैं।
सर, तितलियाँ प्रतीक हैं पर्यावरण के स्वास्थ्य का। जहाँ पर जितनी ज्यादा प्रजाति में और जहाँ पर जितनी अधिक संख्या में विचरण करती हुई तितलियाँ नजर आ रही हैं, तो एक साफ इंडिकेटर है ये कि यहाँ वहाँ का पर्यावरण शुद्ध है। मतलब वहाँ का तापमान कहें या वहाँ की वायु की शुद्धता कहें, वो उच्च स्तर पर हैं। और जहाँ पर तापमान गड़बड़ होगा मतलब ये बटरफ्लाईज हैं, वो कोल्ड ब्लडेड हैं, शीत रक्त प्राणी है। टेम्परेचर जैसे ही सर्दियों में डाउन जाएगा मतलब डाउन जाना मतलब वो थोड़ा असामान्य हो जाएगा, तितलियाँ गायब हो जाएँगी, क्योंकि कोल्ड ब्लडेड है, इनको चाहिए सनलाइट।
कहाँ जाती है उस वक्त? जब ये गायब होती है तो जाती कहाँ है?
सर, इनकी स्लो मेटामॉर्फोसिस हो जाता है मतलब इनकी जीवनचर्या स्लो हो जाती है, जाती कहीं नहीं है मतलब इनकी प्रजाति तो ज़िंदा रहती है। जैसे कि उदाहरण के लिए कहूँ कि अभी कॉमन ग्रास येलो जो एक पीली वाली सामान्य तितली है, हम सभी देखते हैं उसको वो अंडे देगी और अंडे से वयस्क पीली तितली निकलने में अभी 15 से 20 दिन लग जाएँगे। ठीक है 15 से 20 दिन में वो तितली बाहर आ जाएगी, अपना एक वयस्क रूप ले लेगी। लेकिन यही साइकिल जैसे ही ये कोल्ड ब्लडेड है तो इन पे सर्दी का इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ेगा कि ये जो पंद्रह दिन का साइकिल है वो तीस दिन भी हो सकता है। ये आ, मौसम का इफ़ेक्ट या टेम्परेचर का इफ़ेक्ट, क्योंकि ये बहुत सेंसिटिव जीव है। और इसी तरह से जैसे मार्च का महीना है तो मार्च के महीने में होली के टाइम पे हम देखते हैं कि कोल्डनेस कम होती है जनवरी फरवरी से, और जो मई जून की जो गर्मी होती है जिसे हायर टेम्परेचर हम हमारे यहाँ पर मतलब दोनों के सेंटर का पॉइंट होता है, तापमान न ज़्यादा है न कम है, समता होती है, तो ऐसे समय में बटरफ्लाई ज़्यादा मिलेगी। अभी देखें तो अभी ये सितंबर अक्टूबर में बटरफ्लाई ज़्यादा मिलेगी, क्योंकि अभी टेम्परेचर ना तो बहुत ज़्यादा हायर है और ना बहुत ज़्यादा लो है। और गर्मियों में टेम्परेचर जैसे ही फोर्टी प्लस चालीस से फिर पैंतालीस हो जाता है, तो पैंतालीस में फिर मुश्किल पड़ जाती है हमें तितलियों को ढूँढने में। ये यदा कदा इक्का दुक्का तितलियाँ हमें इधर इधर उड़ती ज़रूर नजर आती हैं। और जो डेंस इलाका है जहाँ पर नमी बनी हुई है, टेम्परेचर मेंटेन है, वहाँ पर उनके लार्वा, उनके प्यूपा अपनी साइकिल पूरी करते हैं। और जैसे ही अनुकूलता आती है ये वापस हमको दिखने लगते हैं। इनकी ब्रीडिंग बड़े जोरों से शुरू हो जाती है, क्योंकि अभी बरसात का मौसम है, अभी तरह तरह की वनस्पति है, तो तरह तरह की वनस्पति के कारण इनके लार्वल होस्ट प्लांट बहुत अभी ज्यादा है, इसलिए इनकी पॉपुलेशन अभी हमें बहुत ज्यादा नजर आती है। और गर्मियों में क्योंकि वनस्पतियों की संख्या भी कम है और उनका फैलाव भी कम है, तो इसलिए इन तितलियों की संख्या भी उस अनुरूप हमें कम दिखती है। टेम्परेचर भी उनके उनको सूट नहीं होता है, थोड़ा ओवर टेम्परेचर होते ही वो खुद ही डैमेज होना शुरू हो जाती है।
मुकेश जी बताएँ कि तितलियों को उड़ते हुए फूल क्यों कहा जाता है?
सर, उड़ते हुए फूल तो अपना अपना नजरिया और अपना अपना आनंद है। तरह तरह की रंग बिरंगी तितलियाँ, जैसे पीली तितली, कॉमन ग्रास येलो, सफेद तितलियाँ हम देख रहे हैं आजकल, जो मतलब पश्चिम से पूर्व की तरफ इनका रुख अमूमन हमें दिखता है। और पंसीज, बटरफ्लाईज हैं, grey pansy, peacock pansy, lemon pansy, और नाम के अनुरूप जैसे पीकॉक पेंसी है तो वैसे ही दिखने में अद्भुत ही है पीकॉक पंसी, मतलब मोर का सिंबल जुड़ा हुआ उससे। तो ये तरह तरह के कलर हैं इनके। क्लोज विंग इनका अलग लुक है, ओपन विंग में इनका अलग लुक है। तो ज़ाहिर है ये हमें फूल ही नज़र आएँगी।
जी, ये इनका इतना रंगीन और अलग अलग रंगों में होने का प्राकृतिक रूप से क्या कारण है?
सभी का अपना अपना महत्व होता है। प्रकृति सभी को किसी न किसी कारण से उस टाइप का बनाती है कि वो जीव सरवाइव कर सके और अपनी वंश आगे बढ़ा सके। अब जैसे कि बटरफ्लाईज में ब्लूज फैमिली जो है, वो ब्लूज फैमिली छोटी बटरफ्लाईज है और छोटी बटरफ्लाईज हैं, उन बटरफ्लाईज की जो फ्लाई है वो भी ज़मीन के लेवल से ज़्यादा ऊँची नहीं है, मतलब एक फुट, दो फुट, तीन फुट उससे ज़्यादा वो हाइट पे नहीं जाती हैं। वो नेक्टार भी वहीं करती हैं और उनके एग लेइंग के जो प्लांट हैं वो भी धरातल से चिपके हुए ही हम कह सकते हैं कि छोटी छोटी हर्ब जो हैं, छोटी छोटी वनस्पतियाँ, वो उनके होस्ट हैं। तो ज़ाहिर है उनको धरातल के समीप रहना है और धरातल के समीप ही कई तरह के प्रेडाटर्स जैसे कि स्किंक हैं, लिजार्ड हैं, गेको हैं, कई तरह के हैं और बर्ड्स हैं, बर्ड्स भी, हाँ, तो मेंढक हैं, मतलब कई तरह के जीवों से उनको खुद को बचाना है।
बीटर्स हैं।
वो खुद को बचा पाएँगी तो अपना वंश चला पाएँगी। उनके कैटरपिलर को भी बचना है और वयस्क तितलियों को खुद को भी बचना है। कैटरपिलर बचेगा तो वयस्क तितली बनेगी। तो कैटरपिलर भी अपनी पत्तियों में, अब उस होस्ट प्लांट की शाखाओं में, होस्ट प्लांट के फूलों में वेल कॉमोफ्लेज हो जाते हैं। मतलब वो उसी टाइप का दिखने का प्रयास करते हैं कि परपक्षी की नज़र एकदम से ना पड़ जाए, वो अपना वंश चला सके।
मुकेश जी, आपने बताया कि तितलियाँ, उनकी जनसंख्या अच्छा होना, उनका अच्छे अच्छी तादाद में होना पारिस्थितिकी के अच्छे होने का प्रतीक है।
जी बिल्कुल।
तो बताएँ कि दक्षिणी राजस्थान में क्या अभी तितलियों की जनसंख्या अच्छी है या हम ये मान लें कि हमारे यहाँ पर अभी भी पारिस्थितिकी संतुलन बना हुआ है?
जी, हम अभी तो कह सकते हैं कि पारिस्थितिकी संतुलन यहाँ का अच्छा है, क्योंकि हमारे उदयपुर की बात करें तो उत्तर में ये कुंभलगढ़ है और खेरवाड़ा के उधर की तरफ़ हम देखें ये फुलवारी की नाल का जंगल है जो बहुत बड़ा जंगल है। इधर ये प्रतापगढ़ साइड में सीता माता अभ्यारण्य है और अभी फ़िलहाल तो ये स्थितियाँ अभी तक तो हमारे नियंत्रण में है और नियंत्रण में इसलिए कह सकते हैं क्योंकि तरह तरह की बटरफ्लाईज हमें यहाँ पर दिख रही है। इसका सीधा सा संकेत है तरह तरह की बटरफ्लाईज मतलब तरह तरह की वनस्पति अभी भी यहाँ पर है।
तितलियाँ इतनी सारी मिलती हैं, लेकिन फिर भी दक्षिणी राजस्थान में मुख्य रूप से पाई जाने वाली कौन सी तितलियाँ हैं, उनकी क्या पहचान है, ये थोड़ा हमारे श्रोताओं को बताइए।
जी, सबसे सामान्य रूप से तो कहूँगा पीले कलर की तितली।
जिसको सामान्य नाम है उसका कॉमन ग्रास येलो। और कॉमन ग्रास येलो अपने चक्रमर्द यानी कि पुआड़ का जो पौधा होता है अभी बारिश में जंगली जिसको साइंटिफिक भाषा में केसिया टोरा बोलते हैं तो अभी फ़िलहाल तो उस पर आप देख सकते हैं मंडराती हुई ये पीली तितलियाँ। इन पीली तितलियों में भी असल में तीन प्रकार की वेराइटीज हमारे यहाँ पर है। और कॉमन ग्रास येलो उन तीनों में सबसे ज़्यादा कॉमन है, जो और सबसे अधिक दिखने वाली है। और दूसरे नंबर पर सफ़ेद रंग की तितलियाँ हमें दिखाई देती हैं। ये सफ़ेद रंग की तितलियाँ एमिग्रांट्स हैं। Common emigrants and mottled emigrants ये दोनों ही हमारे यहाँ पर कॉमन है। और अभी जो पोस्ट मानसून सीज़न शुरू हुआ है, इस पोस्ट मानसून सीज़न में तो अभी खूब दिख रही हैं। कहीं भी जाएँ आप सिटी से बाहर इलाके में, और अभी तो फ़िलहाल तो यहाँ कल मैंने जाना कि भाई सिटी एरिया में भी ये एमिग्रांट्स खूब घूम रही हैं अभी तो यहाँ, उदयपुर के सिटी एरिया में।
ये बताएँ कि कई बार समूह में एक बड़े झुंड में बहुत सारी तितलियाँ नजर आती हैं, तो ये कैसे होता है और क्यों होता है?
सर, ये असल में माइग्रेशन होता है बटरफ्लाइज का, और इसके बारे में मैं ज़्यादा डिटेल नहीं कहूँगा। माइग्रेशन अभी हम देख रहे हैं हमारे आसपास तो पश्चिम से पूर्व की तरफ़ तो हमारे आसपास भी यहाँ पर अभी वो व्हाइट वाली बटरफ्लाई यानी कि इमिग्रेंट्स बटरफ्लाई हैं, वो जा रही हैं।
ये माइग्रेशन क्यों करती हैं?
ये माइग्रेशन जैसे यहाँ पर पॉपुलेशन इनका बहुत ज़्यादा हो गया है और इनको संभावना लगती है कि हमारे लार्वल होस्ट हैं, वो उस दिशा में ज़्यादा हैं और उस दिशा का इन्वायरमेंट हमारे लिए सूट है तो वह उस दिशा में गमन कर जाती है। मतलब ये एक तरह का जेनेटिक सिस्टम कह सकते हैं। जैसे कि बर्ड्स हैं, वो यूरोप से इंडिया में आए, यहाँ पर ब्रीड किया, उनके बच्चे वापस गए, मतलब उनके बच्चों ने रास्ता थोड़ी देखा है। तो ये पूरा जेनेटिक सिस्टम कह सकते हैं इसको।
मुकेश जी, अब बात उस चीज की जिसकी वजह से हम आपको आज रूबरू हो रहे हैं, वो ये कि आपने तितली की एक नई प्रजाति की खोज की है। पहले तो ये बताएँ कि ये खोज कब और कैसे हुई और आपको कैसे पता चला कि ये तितली की प्रजाति पहले खोजी नहीं गई थी?
सर, असल में मतलब कैमरा लेके घूमने की आदत हो गई थी। बटरफ्लाइज की अच्छी से अच्छी फ़ोटो लो, ये शौक हो गया था। प्लस बटरफ्लाई, कौन सी बटरफ्लाई किस पौधे पर अंडा रखेगी, उसका अंडा कैसा होगा, उसका कैटरपिलर कैसा होगा, ये सब जानने का एक शौक और एक जुनून सा हो गया था। तो इसी में ही सागवाड़ा में मेरे घर से लगभग आधा किलोमीटर दूर फार्म है, मतलब किसी निजी व्यक्ति का फार्म हाउस है, मतलब तो वहाँ पे मुझे आने जाने की छूट थी। कैमरा लेकर मैं वहाँ पर जाता रहता था और नवंबर 2014 को मैंने वहाँ पर इस बटरफ्लाई को क्लिक किया था। मतलब पहली बार मैंने देखा था। मतलब देखा तब भी दिमाग में ये हो गया था कि स्पाई स्पाइलिया गाल्बा यानी कि इंडियन स्कीपर, जो हमारे यहाँ की एक सामान्य तितली है, ये उसकी हूबहू कॉपी तितली है, स्पाइलिया जेब्रा।
आ, लेकिन इसकी जो हैबिट थी मतलब उसके बैठने का स्टाइल उसके उड़ने का स्टाइल और इसके कुछ स्पोर्ट्स थे इस पे वो मुझे कुछ डिफरेंस लगे कि ये तितली कुछ समझ में नहीं आ रही है। आ, उसके बाद फिर नेक्स्ट फिर उसकी फोटोग्राफी करी और आखिर पीटर सर को फ़ोटो दिखाया मैंने बटरफ्लाई रिसर्च सेंटर भीमताल में उत्तराखंड में जो है पीटर सर उन्होंने फ़ोटो देख करके मुझे ये ज़रूर कहा कि आपका अंदाज़ा बिल्कुल सही बैठ रहा है, ये स्पालिया गाल्बा नहीं है ये कुछ और है जिसको हम नहीं जानते हैं। और फिर इसका एक सैंपल कलेक्शन लिया गया और पीटर सर ने अपने रिसर्च सेंटर में इसकी पड़ताल करी पूरी और उन्होंने इसे आइडेंटिफाई किया एज अ स्पाई स्पाइलिया जेब्रा। और बायोनोट्स जो एक साइंटिफिक पत्रिका है उसमें इसे पब्लिश किया है।
तो ये बताएँ कि जब आपने इस तितली की प्रजाति को खोजा तो आपको क्या अंदाज था कि आप जो फ़ोटो ले रहे हैं ये तितली पहले खोजी नहीं गई और पहले खोजी भी क्यों नहीं गई?
सर जिस सर जिस दिन फ़ोटो खींचा उस दिन मुझे अंदाज़ा नहीं था। परंतु घर पे आके जब उस तितली की फ़ोटो बड़े बारीकी से देखी तब दिमाग में कुछ ज़रूर हुआ था कि ये कुछ असामान्य है। अब हो सकता है कुछ वेरिएशन हो जैसे कुछ मॉर्फ हो जैसे हमारे भी किसी का रंग थोड़ा श्याम होता है किसी का गोरा होता है हो सकता है मतलब थोड़ा ऐसा कुछ हो। तो दोबारा फोटोग्राफी हुई और जब पीटर सर ने देखा और उन्होंने कंफर्म किया कि तुम सही कह रहे हो ये कुछ अलग ही है ये असामान्य चीज़ है। तो उसके बाद मुझे हो गया था कि वास्तव में मैंने कुछ अलग देखा है।
तितलियों की कितनी अमूमन प्रजातियाँ हमारे मुल्क में मिलती हैं और आपने जो खोजी इसका नंबर हम क्या रखें?
आ, sir butterfly research centre Bhimtal के अनुसार तो ये 1328वीं तितली है भारत की। आ, भारत में आ, इसे पूर्व में आइडेंटिफाई नहीं किया गया है और ये पाकिस्तान में ज़रूर अठारह में आइडेंटिफाई हुई थी। और अभी 2016 में जो पाकिस्तान में बटरफ्लाई ऑफ़ पाकिस्तान बुक छपी थी उसमें इसका उल्लेख ज़रूर किया गया है कि स्पाइलिया जेबरा पाकिस्तान में दिखी हो।
तो उसके बाद इतने सालों बाद इसकी साइटिंग हुई, आप ही कहना चाह रहे हैं।
जी।
तो कैसा लगा जब बाद में पता चला आपको कि ये बहुत सालों बाद देखी गई है और ये एक नई प्रजाति है?
सर मतलब भीतर से तो बहुत आनंद की अनुभूति होती है और ऊपर वाले का धन्यवाद कहना चाहूँगा पीटर सर का धन्यवाद कहना चाहूँगा कि उन्होंने मतलब इस काम को आगे बढ़ाने के लिए मुझे प्रोत्साहित किया कि इसकी स्पेशल डिटेल्स लेवें और आप सबका आशीर्वाद है।
मुकेश जी बताएँ कि ये जब तितली की प्रजाति आपने पहचानी तो उसके बाद क्या ये उम्मीद की जाए कि और भी ऐसी बहुत सारी तितलियों की प्रजातियाँ हो सकती हैं जिन्हें खोजा नहीं गया?
आ, सर राजस्थान से बटरफ्लाई की बात करें तो 114 तो अभी तक मेरी नॉलेज में है। उसके अलावा कुछ जो रिसर्चर्स हमारे राजस्थान के हैं उन्होंने अपने अपने रिसर्च पेपर में बटरफ्लाइज का उल्लेख किया है कि यहाँ पर ये बटरफ्लाइज मिलती हैं। तो मेरे ख्याल से राजस्थान में 140 से 150 होनी चाहिए।
जी।
मतलब अभी भी काम बहुत शेष है। मतलब अभी भी हम कह सकते हैं कि हम काफी कुछ नहीं जानते हैं।
मुकेश जी जाते जाते ही बताइए कि हम तितलियों को देखें, उनका आनंद लें। हालाँकि बहुत सारे लोग किताबों में भी तितलियों को संभाल कर रखते हैं, जो कि गलत है, लेकिन तितलियों की हम इज्जत क्यों करें, तितलियों की रक्षा संरक्षण क्यों करें और उन्हें किताबों में क्यों नहीं डालें?
जी। सर किताबों में डालने पर एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि बटरफ्लाई छूने की चीज नहीं है। जैसे ही बटरफ्लाई को थोड़ी उंगली भी लगेगी तो उसके विंग से शल्क हट जाएंगे और शल्क रहित विंग उसके कमजोर होंगे, उसकी फ्लाइट कमजोर हो जाएगी, प्रेडाटर्स उस पर अटैक कर सकता है, वो अपने आप को बचाने में थोड़ी अक्षम हो जाएगी। इसलिए पहली चीज, ये सिर्फ निहारने की चीज है, देखने की चीज है, इसे ना छुए। और दूसरी बात मैं सभी श्रोताओं से कहना चाहूंगा कि हमारे आसपास की जितनी भी सामान्य वनस्पति है जिसे हम फालतू खरपतवार समझते हैं, ऊपर वाले ने कुछ ना कुछ समझ करके इसे बनाया है। हर पौधे पर कोई ना कोई कैटरपिलर जरूर है। वो कैटरपिलर या तो मॉथ का है या बटरफ्लाई का है। मैक्सिमम हम जो कैटरपिलर्स देखते हैं, इल्लियां देखते हैं, वो शलभ की होती है, मॉथ की होती है। और हम अपने खेतों में अच्छी फसल करने के लिए तरह तरह के केमिकल्स इस्तेमाल करते हैं। हम यूरिया डालते हैं, हम कई तरह के रसायन डाल रहे हैं, हम कीटों को हटाने के लिए कीटनाशक डाल रहे हैं, हम फंगस ना हो उसके लिए भी प्रबंध कर रहे हैं, हम खरपतवार हटाने के लिए खरपतवार नाशी दवाएं भी छांट रहे हैं। तो आप सबसे यही विनती करूंगा कि कृपया ऊपर वाले ने जो इस धरती को बनाया है उस धरती को उसी रूप में रहने दें, उसको रासायनिक ना बनावें। और ये सारी वनस्पतियां हमारे लिए बहुत जरूरी हैं। भले बटरफ्लाई हमें डायरेक्टली कोई लाभ नहीं पहुंचा रही हैं, परंतु ये वह परागण की क्रिया संपन्न करके और इन्वायरमेंट के एक इंडिकेटर के रूप में हमारे बीच विद्यमान है। हम इनका सम्मान करें। इनके लार्वल होस्ट प्लांट, इनके नेक्टार प्लांट, ये सभी जरूरी हैं। हम सारी वनस्पति का सम्मान करें और बटरफ्लाईज हैं, ये सारी इल्लियाँ हैं, तो तरह तरह के जीव जैसे कि बर्ड्स हैं, जो बर्ड्स इल्लियाँ खाती हैं, मतलब मांसाहारी हैं, वो सारी इन कैटरपिलर्स को भी खा सकती हैं और कईयों को खाते हुए मैंने क्लिक भी किया है। और जैसे पपीहा वाली मैंने आपको बात बताई थी, और उसी तरह से ये स्किंक हैं, गेको हैं, मेंटिस हैं, तरह तरह के स्पाइडर्स हैं। तो स्पाइडर वेब में भी आप बटरफ्लाइज को फंसी हुई देख सकते हैं। कई तरह के स्पाइडर इन बटरफ्लाइज पर अपना जीवन यापन कर रहे हैं। मतलब बात हम सिर्फ बटरफ्लाई की कर रहे हैं, इस बटरफ्लाई के साथ अनगिनत वनस्पतियाँ, अनगिनत स्पाइडरों की जातियाँ, ड्रैगन फ्लाइज, स्किंक, गेको, फ्रॉग्स और कई तरह के बर्ड्स, ये सब आपस में रिलेटेड हैं। ये इन्हें हम अलग अलग नहीं कर सकते हैं। मतलब एक है तो दूसरा है, दूसरा है तो तीसरा है। तो ये एक खाद्य श्रृंखला है, इस खाद्य श्रृंखला का भी हमें सम्मान करना चाहिए।
अस्तित्व बहुत खूबसूरत है और उसकी खूबसूरती का एक बहुत बड़ा प्रतीक है तितलियाँ। इन्हें जरूर बचाएँ। Mukesh kumar panwar जी, आपका बहुत बहुत आभार।